हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Online Study यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आलोक मिश्रा। इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएड फर्स्ट ईयर का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर, जिसका नाम है कोहलबर्ग के नैतिक विकास का सिद्धांत। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। कोहलबर्ग के नैतिक विकास का सिद्धांत का वर्णन करें। कोहलबर्ग ने पियाजे के द्वारा प्रस्तुत नैतिक विकास से संबंधित विचारों को विस्तृत करके तार्किक चिंतन के स्तरों, जिनमें से प्रत्येक के कुछ सोपान हैं, के रूप में नैतिक विकास के सिद्धांत को प्रस्तुत किया है। कोहलबर्ग ने चार वर्ष से लेकर सोलह वर्ष की आयु के बालकों के सामने कहानियों के माध्यम से नैतिक दुविधाओं को प्रस्तुत किया तथा इन दुविधाओं पर आधारित बच्चों का साक्षात्कार लिया। इन कहानियों में बड़ों को निर्देश पालन तथा नियमों से संबंधित विभिन्न नैतिक दुविधाएं प्रस्तुत की गई थी। इन साक्षात्कारों में प्राप्त सूचनाओं का विश्लेषण करने से कोहलबर्ग ने नैतिक विकास के प्रमुख तीन अवस्थाएं तथा प्रत्येक के दो दो उप अवस्थाओं का उल्लेख किया है, जो इस प्रकार है। पूर्व परंपरागत स्तर चार से दस वर्ष। कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के यह प्रथम अवस्था है। इसमें नैतिक दुविधाओं से युक्त प्रश्न पूछे जाएं और उनके विचारों को जानने का प्रयास किया जाता है। नैतिक दुविधा लाभ हानि, उचित अनुचित तथा अच्छे बुरे कार्यों में निहित होते हैं, न कि अच्छे बुरे व्यक्तियों में। अच्छा या बुरा, सही अथवा गलत की व्याख्या मिलने वाले पुरस्कार, प्रशंसा या दंड या नियमों का समर्थन करने वाले व्यक्तियों की शारीरिक सामर्थ्य या होने वाले स्थूल परिणामों से आंकी जाती है। इस अवस्था के दो मुख्य उप अवस्थाएँ हैं। पहला, आत्मकेंद्रित निर्णय। इस उप अवस्था में बच्चे उसी कार्य, वस्तु अथवा व्यक्ति को पसंद करते हैं जो उनकी सहायता करता है। इसके विपरीत वे ऐसे सभी कार्यों को नापसंद करते हैं जो उनको हानि पहुंचाते हैं। इस स्तर पर बालकों में अपनी इच्छा, अनिच्छा अथवा पसंद नापसंद से अलग हटकर नियमों की कोई विचारधारा नहीं होती है। दूसरा, दंड एवं आज्ञा पालन। इस उपावस्था में बालक इसलिए कार्य नहीं करता है कि उसे करना चाहिए, बल्कि इसलिए करता है ताकि अध्यापक उसे दंडित न करे। वे नियमों तथा उनको तोड़ने से होने वाले दुष्परिणाम को समझता है। किसी कार्य को करने पर उसे पुरस्कृत किया जाता है तो वह उस कार्य को बार बार करना चाहता है। कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत की दूसरी अवस्था है परंपरागत स्तर, जो दस से तेरह वर्ष की उम्र तक चलती है। कोहलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास के इस स्तर पर नैतिक मूल्य अच्छे या बुरे कार्यों को करने में निहित रहते हैं। बालक बाह्य सामाजिक अपेक्षाओं को पूर्ण करने में रुचि लेते हैं। वे अपने परिवार, अपने समूह अथवा अपने राष्ट्र की अपेक्षाओं को पूरा करने को महत्व देते हैं। इस अवस्था पर होने वाले नैतिक विकास को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला, परस्पर एकरूप अभिमुखता।
इस उपावस्था में बालक अच्छा बनकर अन्य व्यक्तियों से प्रशंसा प्राप्त करना चाहते हैं। वे अच्छे बालक या अच्छी बालिका जैसे व्यवहार करने में रुचि लेते हैं। जो कुछ अन्य को अच्छा लगे या अन्य की मदद करे या अन्यों के द्वारा स्वीकृत हो वही उत्तम माना जाता है। इस उपावस्था पर सहयोग को सर्वोत्तम आचरण के रूप में स्वीकार किया जाता है। दूसरी उपावस्था है अधिकार संरक्षण अभिमुखता। इस उपावस्था में बालक सामाजिक दृष्टि से स्वीकृत नियमों एवं दायित्वों को मानते हैं। वे सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखना चाहते हैं। वे यह जानते हैं कि समाज में एक व्यापक सामाजिक प्रणाली है जो उसमें रहने वाले व्यक्तियों के व्यवहार को नियंत्रित करती है। उनके विचारों में नैतिकता का आधार सामाजिक व्यवस्था है तथा व्यक्तिगत हानि होने की स्थिति में भी नियमों का पालन किया जाना चाहिए। कोहलबर्ग के नैतिक विकास का तीसरा है उत्तर परंपरागत स्तर, जो तेरह से सोलह वर्ष तक। कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत की यह अंतिम अवस्था है। इस नैतिक विकास के सर्वोत्तम स्तर पर बालक नैतिक मूल्यों को परिभाषित करने के स्पष्ट प्रयास करने लगते हैं, जिनकी सामाजिक रूप से वैधता होती है। नैतिक मूल्य वस्तुतः उभयनिष्ठ मानदंडों, अधिकारों एवं दायित्वों की पूर्ति में निहित माने जाते हैं। इस अवस्था की दो मुख्य उपअवस्थाएं हैं। पहला, सामाजिक अनुबंध विधि सम्मत अभिमुखता। इस उपअवस्था के अंतर्गत उचित कार्यों की आलोचनात्मक ढंग से परख कर सभी समुदाय के द्वारा स्वीकृत किए गए सामान्य व्यक्तिगत अधिकारों एवं मानदंडों के रूप में परिभाषित करने की प्रवृत्ति आ जाती है। समाज की आम सहमति क्या है कि अतिरिक्त नियमों के अलावा स्वतंत्र स्वीकार करने योग्य एवं समर्पण भाव व्यक्ति को अपने उत्तरदायित्वों का पालन करने हेतु प्रेरित करता है। दूसरी उपअवस्था है सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिमुखता। इस उपअवस्था के अंतर्गत मनुष्य उचित अनुचित निर्णय ले ऐसे स्वयं के निर्धारण सिद्धांतों के आधार पर करता है जो तार्किक, सार्वभौमिक एवं एकरूपता से युक्त होता है। यह सिद्धांत प्राकृतिक सिद्धांत होने के साथ साथ मानवीय अधिकारों की समानता तथा मानव जाति के प्रति सम्मान की भावना से युक्त होते हैं। कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत स्तरों का अवलोकन करने से यह स्पष्ट हो जाता है कि तीनों स्तर एवं उनमें निहित छह उप अवस्थाओं में नैतिक निर्णय लेने की व्यक्ति की बढ़ती योग्यता तथा दृष्टिकोणों की व्यापक एवं अमूर्तता की ओर संकेत करते हैं।